हेलो स्टूडेंट्स, <clears throat> आज हम लोग बात करेंगे nodal Analysis की। तो जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियो लेक्चर में किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट को मेश एनालिसिस कैसे करते हैं उसके बारे में आपको बताया था। आज हम लोग बात करते हैं कि Nodal Analysis कैसे किया जाता है किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट का या नेटवर्क का। तो देखिए, Nodal Analysis में जो सबसे पहली चीज़ होती है वो आपको ध्यान ये रखना है, first we write nodal analysis, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि नोड क्या होता है। तो देखिए, सिंपली नोड जो है किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट में, node is defined as a connection of two or more circuit elements. The first task in nodal analysis is to identify all the different nodes in the network. तो नोड क्या होता है? नोड सिंपली वो पॉइंट होता है या वो कनेक्शन होता है जहाँ पे दो या दो से ज़्यादा circuit element, two or more circuit elements वो इंटरकनेक्ट रहते हैं, वो कनेक्टेड रहते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों को Nodal Analysis में क्या करना रहता है, सबसे पहले हमको आइडेंटिफाई करना रहता है डिफरेंट नोड्स को। We have to first we have to identify all the different nodes present in the circuit. और उसमें ये देखना रहता है कि हर नोड्स पे जितने भी आपने नोड अलग-अलग लिए हैं उस पे वोल्टेज भी डिफरेंट होने चाहिए। तो पहला स्टेप तो ये रहता है। तो चाहे तो आप ऐसे लिख सकते हैं कि आइडेंटिफाइंग द नोड्स, ठीक है। सेकेंड क्या है कि one of these nodes is arbitrary chosen as reference node and assign zero potential there. इस नोड्स को आइडेंटिफाई करने के बाद हम क्या करते हैं, उनमें से किसी एक नोड को आर्बिट्रेरली हम रेफरेंस नोड मान लेते हैं, ठीक है, और उस पे हम पोटेंशियल मान लेते हैं कि पोटेंशियल या वोल्टेज वहाँ पे कितना है, <clears throat> zero है, ठीक है। The potential of other nodes are then taken with respect to reference node. तो इस पे ज़ीरो मानने के बाद अदर नोड्स पे जो वोल्टेज रहता है, अदर नोड्स पे जो भी पोटेंशियल रहता है उसको हम with respect to this node जो है कैलकुलेट करते हैं या लिखते हैं, ठीक। उसके बाद ये तो हो गया इनिशियल टास्क। उसके बाद हम क्या करते हैं कि next task is nodal analysis is to assign arbitrary currents to the branches in which no current is designated. यानी नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करते हैं कि उन ब्रांचों में हम आर्बिट्रेरली करंट असाइन करते हैं, ठीक है, जिन ब्रांचों में कोई करंट नहीं फ्लो कर रही है। Assign the currents in those branches where no current is designated. ठीक, ये करने के बाद the next task is to develop the KCL equations for the branch current. उसके बाद हम क्या करते हैं, हम हर नोड के लिए kcl लगाते हैं, तो ये आपकी ब्रांच करंट्स आ जाती हैं, kcl इक्वेशंस आ जाती हैं। We then we arrange them in such a way that the unknown node voltages appear in the left hand side and the known quantities on the right hand side of the equation. फिर उनको हम रीअरेंज करते हैं, ठीक है, ताकि अननोन जो है वोल्टेज जो है वो लेफ्ट हैंड साइड आ जाए, बाकी सब राइट साइड चला जाए। And these equation being called nodal equation. तो इस तरह रीअरेंजमेंट अरेंजमेंट करके जो इक्वेशन आती हैं they are called nodal equations. ठीक, and they are solve to get the node voltages. और इन nodal इक्वेशन को सॉल्व किया जाता है नोड वोल्टेजेस को फाइंड आउट करने के लिए। ठीक, अब इसका मतलब क्या हुआ, जैसे हम एक एग्जांपल लेके आपको बता देते हैं कि सपोज कीजिए कि हमको जो है हमारे पास ये इलेक्ट्रिकल नेटवर्क दिया हुआ है। सपोज कीजिए ये हमने कहा ये करंट सोर्स है आई, अभी इसमें कुछ और पॉइंट्स हैं वो अभी हम आपको बताते हैं, पहले ये बेसिक आप समझ लीजिए। मान लीजिए करंट सोर्स दिया है, ये दिया है रेजिस्टेंस लगा है, ठीक, यहाँ पे ये दूसरा रेजिस्टेंस लगा है, फिर हमने कहा ये एक और रेजिस्टेंस है, फिर यहाँ पे हमने कहा ये दूसरा करंट सोर्स है, और इस तरह, ठीक है। या मान लीजिए हमने इसको और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड करने के लिए यहाँ एक रेजिस्टेंस लगा दिया और यहाँ एक रेजिस्टेंस, ऐसे, ठीक। अब ये मान लीजिए I one है, ये आई टू है, क्लियर। ये हो गया हमारा R one, R two, R three, R four, R five, ये इलेक्ट्रिकल नेटवर्क दिया हुआ। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, पहला स्टेप देखिए, आइडेंटिफाइंग द नोड्स। पहले हम नोड्स आइडेंटिफाई करेंगे। तो नोड्स कहाँ होगा, आप देखिए जहाँ पे ब्रांचें मीट मिल रही हैं, तो जैसे यहाँ पे दो या दो से ज़्यादा ब्रांचें मिल रही हो, तो यहाँ पे जैसे तीन ब्रांच मिल रही है, तो मान लीजिए एक नोड हमारा ये हो गया, हमने इसको दे दिया ए। ऐसे यहाँ पे दूसरा नोड हो गया बी, ठीक है। अब देखिए, अब इसमें एक चीज़ समझिए कि रेफरेंस नोड के पहले मान लीजिए ए बी, फिर आप कहेंगे सर यहाँ पे भी मिल रही, चलिए हमने कर दिया सी, फिर आपने कहा सर यहाँ भी मिल रही, हमने कर दिया डी, ठीक, ये नोड्स हो गए। अब इसके बाद क्या होगा कि देखिए इन दोनों नोड्स को अलग अलग दिखाने से कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए कि इस नोड पे भी वही वोल्टेज होगा जो इस नोड पे होगा, क्योंकि इसके बीच में कहीं कोई एलिमेंट नहीं है। तो इसलिए इनको अलग अलग नोड दिखाने की बजाय इनको आप एक सी और डी एक ही जगह दिखा देंगे तो भी एक ही बात होगी। ठीक, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अब मान लीजिए हमारे पास ये तीन नोड बचे, ए, बी और ये वाला नोड, से सी हमने इसको नाम दिया। अब इसमें क्या होगा कि किसी एक नोड को मान लीजिए, अब ये हमने आपको समझा दिया, ये हटा दीजिए। अब इसमें से किसी एक को हम क्या करते हैं, रेफरेंस नोड मान लेते हैं। सपोज कीजिए इसको हमने रेफरेंस नोड माना, मतलब इसको हम, इसका वोल्टेज हमने मान लिया ज़ीरो। अब इसको ज़ीरो लिया है तो यहाँ पे वोल्टेज इस नोड पे हमने ले लिया, मान लीजिए हो गया वी ए, और इस नोड पे हो गया वी बी। ठीक, ये पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट हो गया। अदर नोड्स पे हमने वोल्टेज ले लिया। अब असाइन द करंट, अब जिन ब्रांचों में करंट नहीं है वहां पे आप करंट असाइन कीजिए। देखिए I one इसमें आ रही है, इस ब्रांच में तो है, इसके अंदर करंट नहीं है। मान लीजिए हमने ये कहा कि ये है हमारा आई टू, यहाँ हम लिख चुके हैं, ये हमने लिखा I three, इसके अंदर करंट नहीं लिखी, इसमें हमने लिख दिया आई फोर, इसके अंदर करंट नहीं है, इसके अंदर हमने लिख दिया आई फाइव, और यहाँ पे करंट है, ये हम नहीं लिखेंगे। ठीक, तो जिन ब्रांचों में करंट नहीं है वहाँ हमने करंट असाइन कर दी, अपने आप ही अपने ही हिसाब से डायरेक्शन में कुछ भी आप लीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो हमने इस तरह करंट असाइन कर दी। अब उसके बाद क्या होगा, अप्लाई kcl। अब पहले हम at node A apply KCL, node A पे अप्लाई करेंगे। ठीक, तो क्या होगा, kcl क्या कहता है, Kirchhoff current law, incoming current is equal to outgoing current. मतलब हम यहाँ लिख सकते हैं I one incoming है is equal to I three plus I four. अब I one कितना होगा, यहाँ वोल्टेज कितना है वी ए, अच्छा यहाँ वोल्टेज मेंशन नहीं करना आपको, I one ये दिया हुआ है। ठीक, तो आप यहाँ लिख देंगे I one equal to I three को आप क्या लिख सकते हैं, V A voltage reference node पे zero divided by R two plus, ऐसे इसको आप लिख सकते हैं आई फोर को V A minus V B upon R three, ये इक्वेशन आ जाएगी। फिर ऐसे ही आप नोड बी पे लगाइए आप, तो बी पे आप लगाएंगे तो क्या आएगा, I four plus I two, ये दोनों incoming is equal to I five. तो फिर आई फोर को आप क्या लिख सकते हैं, आई फोर को आप लिख सकते हैं V A minus V B upon R three plus I two तो आई टू ही रहेगा, और आई फाइव को आप लिख सकते हैं V B minus V zero, sorry minus zero divided by I R four. ये दो इक्वेशन आ जाएगी। इनको रीअरेंज करके हम इस तरह रीअरेंज कर, कर लेते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड में केवल हमारा वी ए और वी बी रह जाएगा और राइट हैंड साइड में बाकी इक्वेशन आएगी और फिर उसको हम सॉल्व कर लेंगे। ठीक, तो ये बेसिक स्टेप होते हैं Nodal Analysis में। अभी आगे इसमें हम प्रॉब्लम भी करेंगे। अब इसमें Nodal Analysis में कुछ चीज़ें जो ध्यान देने वाली हैं वो आपको ये ध्यान देने वाली हैं कि देखिए पहला क्या है, या इसको आप लिख सकते हैं points to be noted. Nodal analysis करते टाइम आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ेंगी। पहला क्या है कि if a network contains a practical voltage source, it is required to convert this voltage source to an equivalent practical current source and then nodal equations are written. तो अगर मान लीजिए आपके नेटवर्क में कोई प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स है, ठीक है, तो प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स को पहले हमें प्रैक्टिकल करंट सोर्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा और तब उसके बाद हम लोग जो है nodal इक्वेशंस लिखेंगे। पहली चीज़। सेकेंड पॉइंट क्या ध्यान में रखने वाली है वो ये है कि अगर if an ideal voltage source is connected between a node and the reference node without writing the KCL, we directly assign the node voltage to be equal to the value of the ideal voltage source. ठीक है, अगर ये तो हो गया प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स को तो इससे रिप्लेस करेंगे। अगर मान लीजिए हमारे पास प्रैक्टिकल के बजाय आइडियल वोल्टेज सोर्स है किसी नोड के बीच में, आइडियल वोल्टेज सोर्स, तो हम क्या करेंगे कि if an ideal voltage source is connected between a node and the reference node, without writing the KCL, we directly assign the node voltage to be equal to the value of the ideal voltage source. तो जो यहाँ पे ये जो वोल्टेज सोर्स है, ये वैल्यू हम डायरेक्टली असाइन कर देंगे किसको, node वोल्टेज। उसके बाद फिर तब हम जाके जैसे यहाँ पे इसके बाद हम kcl लिखेंगे, यहाँ पे हम kcl, यानी अगर आइडियल है तो डायरेक्टली वही वैल्यू आप जो है उस नोड को दे दीजिए जिस नोड और रेफरेंस नोड के बीच में वो आइडियल वोल्टेज सोर्स जुड़ा है। और अगर प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स है तो उसको कन्वर्ट कर लेंगे पहले प्रैक्टिकल करंट सोर्स में और तब kcl अप्लाई करेंगे। ठीक, और इसमें नोड वोल्टेज लिखने के बाद फिर बाकी जो है आप जैसे kcl लगाते हैं वैसे लगाइए। अब इसमें एक चीज़ और ध्यान देने वाली है कि the nodal equations for networks containing dependent sources are written taking the dependent sources as if they are independent sources. तो अगर मान लीजिए डिपेंडेंट सोर्स दिया हुआ है आपके क्वेश्चन में, तो उनको भी हम उसी तरह ट्रीट करते हैं जैसे कि हम ये मान के चलते हैं कि वो इंडिपेंडेंट सोर्सेज है। और a constant equation from the given data is also deployed for each of the dependent source and substituted into the into the main node equation. मतलब तीसरा, अगर हमारे पास कोई डिपेंडेंट सोर्स है हमारे नेटवर्क में तो उसको हम ऐसे ट्रीट करते हैं, treat it as independent source, ठीक, और एंड ऑल्सो इंक्लूड जो भी उसकी कांस्टेंट्स इक्वेशन है जो उस डिपेंडेंट सोर्स को डिफाइन कर रही है, कांस्टेंट्स, जो भी कांस्टेंट इक्वेशन है उसको इंक्लूड करते हैं किसमें, मेन नोड इक्वेशन में, ठीक, मेन नोड इक्वेशन में। तो ये स्टेप्स लेने के बाद ही फिर हम जो है nodal Analysis का जो अभी हमने आपको बेसिक स्टेप्स बताए थे उस तरह से हम nodal इक्वेशन लिखते हैं। प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स होगा तो उसको करंट में कन्वर्ट कर देंगे, करंट वोल्टेज सोर्स में तब काम करेंगे। आइडियल वोल्टेज सोर्स होगा तो उस नोड में पहले हम वो वोल्टेज दे देंगे तब आगे काम करेंगे। और अगर डिपेंडेंट सोर्स है तो उसको भी हम इंडिपेंडेंट सोर्स की तरह हैंडल करेंगे और उसकी जो कांस्टेंट इक्वेशन है उसको भी मेन नोड इक्वेशन में इंक्लूड कर लेंगे, तब आगे Nodal Analysis हम करेंगे। So this was all about the basic concept and the important points as far as nodal analysis is concerned. आगे आने वाले प्रॉब्लम्स में जब हम nodal Analysis पे प्रॉब्लम करेंगे तो ये चीज़ें आपको और क्लियर हो जाएंगी। अभी आज के लेक्चर के रिगार्डिंग कोई डाउट्स या कंफ्यूजन है तो प्लीज़ कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए, और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.